और यहाँ ऊपर छत में लगाने की टेक्निक भी इसकी कुछ खास होती है। इसी अखंड धुनी के लोग फेरे वगैरह लेते हैं। आजकल हमारे इस नए वाले घर पे पीओपी फॉल सीलिंग का काम चल रहा है और हमारे पड़ोसियों का मकान देखिए बिल्कुल हमारे मकान से बहुत ही ज़्यादा नज़दीक है। और आजकल यहाँ ऊपर टिन लगाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है क्योंकि चैत बैसाख के टाइम पर यहाँ रास्ते में देखिए किसी ने घरिया यानी कि सरसों की भारी रखी हुई है। काफ़ी कम लोगों ने गाँव में अपने किचन में सिंक बनाया होता है। सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्ते। मेरा नाम है priyanka tiwari और आप सभी का स्वागत है देवभूमि उत्तराखंड के केदार घाटी के खूबसूरत गाँव triyuginarayan से। शाम के लगभग साढ़े तीन बजे का टाइम हो गया है और सुबह से आसमान पे बादल छाए हुए हैं। इसी के साथ triyuginarayan गांव और सामने की पहाड़ियों के नज़ारे कुछ इस तरह से हैं। ठंडी ठंडी हवा चल रही है और सामने श्री केदारनाथ धाम के पीछे का हिमालय पर्वत बिल्कुल भी नहीं दिखाई दे रहा है क्योंकि सुबह से वहां पर तेज़ बर्फबारी हो रही है। आज पहाड़ियों पर हल्की हल्की धुंध देखने को मिल रही है और यहाँ हमारे घर से सामने मायके साइड वाली पहाड़ियाँ भी दिखाई देती थी, लेकिन आज बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रही हैं। और मैंने आलोक की वीडियो में देखा था कि उधर साइड के जंगलों में किसी ने आग लगा दी, जिससे पूरा वातावरण ख़राब हो रखा है। चारों तरफ धुंध देखने को मिल रही है, उतने खूबसूरत नज़ारे देखने को नहीं मिल रहे हैं। हमारे घर के आंगन में ये जो सेब का पेड़ है, आजकल इस पर ढेर सारी पत्तियाँ भी आ गई हैं और उसी के साथ छोटे छोटे पिंक कलर के फ्लावर भी आ गए हैं। अभी ये कलियां हैं और जब ये फूल खिल जाते हैं तो वाइट कलर के हो जाते हैं। इस बार पेड़ पर काफ़ी सारे फूल देखने को मिल रहे हैं और फल भी इस बार ज़्यादा होंगे। आजकल का मौसम ऐसा होता है कि तेज़ हवा के साथ बारिश होती है और साथ में कभी-कभी ओले भी गिर जाते हैं। अगर ये सब चीज़ नहीं होंगी तो इस बार इस पेड़ पर काफ़ी सारे सेब होंगे और अगर बारिश, ओले, तूफान ये सब होगा तो ये फूल फिर झड़ जाते हैं, फिर उतने अच्छे फल नहीं हो पाते हैं। जब मैंने इस सगड़े में आलू लगाए तो उसके बाद बारिश बिल्कुल भी नहीं हुई और ये मैट देखिए बिल्कुल सूखी सूखी लग रही हैं। और अभी हस्बैंड जी और मेरी तैयारी हो गई है नीचे मार्केट साइड जाने की और अभी हम मंदिर के रास्ते से जा रहे हैं। तो चलते चलते अभी हम आ गए हैं उपप्रधान जेठ जी के घर पे। जेठा जी प्रणाम। लग गया काम पर? जेठ जी आज बहुत बिजी है, यहाँ पे कुछ बना रहे हैं जेठ जी। कुछ टाइम के बाद यहाँ पे कुछ प्रोग्राम होने वाला है, वो तो वीडियो के माध्यम से आपको पता लग ही जाएगा। और यहाँ घर से चारों तरफ के नज़ारे ना बहुत ही खूबसूरत दिखाई देते हैं, पूरा गांव नज़र आता है यहाँ से लेकर और बिल्कुल ऊपर तक। और दीदी भी आ गई अभी सो के उठी।
तो ब्याह बैठे तो धोने प्रणाम प्रणाम होता बैठे तेरे बाला ब्याह में धोने नहीं कुछ नहीं।
दी प्रणाम। दी प्रणाम। हाँ ठीक स्वास्थ्य गौर ठीक अच्छा, सब काम पे लगे हुए हैं। तो अभी दीदी जी लेके आ गई हैं शाम की गर्मा गर्म चाय, तो गर्मा गर्म चाय का आनंद लेते हैं। और दीदी को बधाई, भैंस भी आ गई दीदी की। <laughs> ठीक है भैंस भी अच्छा।
हमारे गांव में कुछ गौशालाएं कुछ इस तरह की भी हैं जिनकी ऊपर की छत घास फूस से बनी हुई है और ये घास चट्टानों पे उगती है। दूर दूर चट्टानों से महिलाएं इस घास को लेके आती हैं और यहाँ ऊपर छत में लगाने की टेक्निक भी इसकी कुछ खास होती है। रिंगाल के डंडों पे कुछ इस तरह से फंसाई रहती है तो एक साल तक दीवार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है, पानी अंदर नहीं जाता है। चलते चलते अभी हम अपने गांव के मंदिर में पहुंच गए हैं और यह मंदिर विष्णु भगवान के वामन अवतार को समर्पित है और शिव पार्वती विवाह स्थल के नाम से पूरे विश्व भर में प्रसिद्ध है। यहाँ पे प्रत्येक वर्ष हजारों की संख्या में लोग विवाह बंधन में बनते हैं। आज मंदिर का माहौल बिल्कुल शांत सा बना हुआ है, यात्री लोग बिल्कुल भी नहीं आ रखे हैं। और जब श्री केदारनाथ धाम के कपाट खुलते हैं तो यहाँ पर भी बहुत भीड़ रहती है श्रद्धालुओं की। तो अब हम मंदिर के अंदर दर्शन करने के लिए चलते हैं। यहाँ पर है रुद्रकुंड, जहाँ पर हाथ पैर धोए जाते हैं और रुद्रकुंड के ऊपर की साइड है विष्णु कुंड। विष्णु कुंड का जल अमृत के समान होता है। यहाँ पे नारद कुंड है, सबसे ऊपर है सरस्वती कुंड और सबसे नीचे की साइड है ब्रह्म कुंड। और यहाँ पे है धर्मशिला और आज हमको धर्मशिला पे बिल्ली दिखाई दे रही है, क्या खा रही होगी पता नहीं। और यहाँ पे सुनसान सा हो रखा है, लोग यहीं पे विवाह बंधन में बनते हैं। और यहाँ पर शिव पार्वती विवाह का प्रत्यक्ष प्रमाण है ये धर्मशिला और साथ में यहाँ पे बनी हुई ये खूंटी। यहीं पे राजा हिमवंत ने अपनी पुत्री को सवा सौ करोड़ लाख गायों का दान किया था, तो ये खूंटी तब से लेकर अभी तक है। देखिए ना कैसे प्रत्यक्ष प्रमाण मिलते हैं ना। और सबसे सुंदर बोलना मुझे क्या लगती है यहाँ पे, शिव पार्वती की युगल मूर्ति जो कि यहाँ पर है। ये देखिए जी, ये देखिए, ये बहुत प्राचीन मूर्ति है जो कि पत्थर पर उकेरी गई है। मंदिर के अंदर प्रवेश करते ही यहाँ पर अखंड धुनी दिखाई देती है और इसी अखंड धुनी के लोग फेरे वगैरह लेते हैं। और यह अखंड धुनी तीन युगों से निरंतर जलती आ रही है और इसी अखंड धुनी की जो विभूति है वो प्रसाद के रूप में सभी को दी जाती है। त्रियुगीनारायण मंदिर गेट के सामने पर जो ये चार शटर वाली दुकान है, ये हमारी दुकान है और मेरा मेडिकल स्टोर पहले यहीं पर था, अभिषेक मेडिकल स्टोर के नाम से। और अभी यहाँ पे चमोला जी हैं। चमोला जी, हम भी आ गए आज डॉक्टर के दौरे।
अरे बहुत बहुत बधाई।
<laughs> और कैसे हो आप? अच्छा, बस बढ़िया।
आप लोग ठीक हैं?
चमोला जी यहाँ पे रहते हैं और मैं भी यहीं पे बैठी रहती थी। पोप सासू जी गौशाला जा रही हैं सूखी घास की भारी ले जाके। अच्छा, की घास को दो? पोप सासू जी प्रणाम।
को न्यार प्रणाम बलसरी हाँ तेर सरी लोड़ा तुम्हारी यात्रा यूत्र या नहीं लगे अरे या सद्दा बियर लोड़ा सुन निंदे नहीं मैं नाती सुन निंदो नहीं होने।
हाँ ठीक तो मसाज तेरे गौर पण ठीक। बस बस। अच्छा।
मैं बॉडी सुन योर दो मेरे मामा सुन योर दो।
अच्छा।
पार जवे तेर बे।
अच्छा।
प्रणाम, खुश रहो, ठीक ठाक। क्या लूना? ये छोटे छोटे बच्चे देखिए जंगल से लंगड़ा लेके आ रहे हैं। आजकल तुम लंगड़ा खाना खा ले बुझी। ये देखिए लंगड़ा कति मिला तो नहीं मिला
दुई दुई का
दुई कतै मुझे न अके का लिया तो मुझसे बुझी तब पता नहीं। तो चलिए जी अब चलते हैं अपने नए वाले घर की ओर। काफ़ी दिनों के बाद अपने नए वाले घर को देखने वाले हैं। और इधर साइड देखिए एक छोटे से खेत में सरसों की खेती हो रही है, लेकिन इस बार सरसों पे पता नहीं कैसा रोग लग गया। कुछ इस तरह के वाइट वाइट कीड़े लग रखे हैं, जिससे ना ही सरसों अच्छा हो रखा है और ना ही इसकी हाइट बढ़ी। तो चलिए जी हम पहुंच गए हैं अपने नए वाले घर के पास। और ये बाउंड्री देखिए, इसका काम कंप्लीट हो रखा है और यहाँ पे टेम्पररी गेट लगा रखा है जो कि पूरा भी नहीं खुलता। अभी इधर साइड काफ़ी सारा काम है, इधर साइड अभी सोखते वगैरह का काम चल रहा है और बाद में यहाँ पे ग्रेटिंग वगैरह करके टाइल वगैरह लगा देंगे। हमारे इस मकान का फ्रंट साइड उधर की ओर है, वहाँ से भी हम अंदर एंटर कर सकते हैं और एक दरवाज़ा यहाँ पर भी लगना है, यहाँ से भी हम एंट्री कर सकते हैं। अभी आजकल हमारे इस नए वाले घर पे पीओपी फॉल सीलिंग का काम चल रहा है। उन लोगों ने देखिए ऐसे जालियाँ वगैरह सारी जगह बना के तैयार कर रखी हैं। साथ ही बिजली वालों ने कुछ ऐसे तार डाल रखे हैं। ये देखिए तारों का गुच्छा कितना बड़ा है। यहाँ अंदर देखिए काफ़ी सारा मटेरियल फैला के रखा हुआ है, यानी कि अभी काफ़ी सारी सफाई करनी है। सरिया रखा हुआ है, बजरी, डस्ट वगैरह सब यहीं रखा हुआ है। और ये हमारा ड्राइंग हॉल होने वाला है। इसमें दो बड़ी बड़ी खिड़कियां लगनी हैं जिससे उजाला काफ़ी अच्छी तरह से अंदर आ जाए। और यहाँ का डिज़ाइन कुछ इस तरह का है। अभी तो आधा अधूरा है, जब पूरा बन जाएगा तब काफ़ी सुंदर लगने वाला है। अभी मैं अपने घर के फ्रंट साइड से आ गई हूँ। ये ड्राइंग हॉल है। ड्राइंग हॉल के बगल पे एक रूम है और इस रूम में भी हमने दो खिड़कियाँ लगा रखी हैं, क्योंकि सनसेट इधर साइड होता है तो शाम तक इस कमरे में अच्छी खासी धूप रहने वाली है और आगे से भी काफ़ी खुला स्पेस है। हमारे पड़ोसियों के घर हमसे बहुत ही ज़्यादा नज़दीक हैं। इस बार हम बहुत दिनों के बाद अपने नए वाले घर पे आए हैं और काफ़ी सारे चेंजेस देखने को मिल रहे हैं। काफ़ी सारा काम हो रखा है। वैसे और भी ज़्यादा काम होना था, लेकिन बीच में काफ़ी सारे त्यौहार आए जिससे मिस्त्री और लेबर लोग सब अपने अपने घरों को जा रखे थे त्यौहार मनाने के लिए। जिस तरह ग्राउंड फ्लोर में काफ़ी अच्छा स्पेस है, उसी तरह फर्स्ट फ्लोर के कमरों के आगे से भी काफ़ी ज़्यादा स्पेस है। काफ़ी चौड़ी चौड़ी बालकनी बना रखी है। यहाँ पर बैठ के खूबसूरत नज़ारों का आनंद लिया जा सकता है। और हमारे पड़ोसियों का मकान देखिए, बिल्कुल हमारे मकान से बहुत ही ज़्यादा नज़दीक है। यहाँ पर से कोई भी उनकी छत में आसानी से जा सकता है, इतना नज़दीक है। और इधर साइड भी देखिए पीओपी फॉल सीलिंग की जालियाँ बन रखी हैं और साथ ही बिजली वालों ने ऐसे तार वगैरह डाल रखी हैं। और इधर साइड भी हमने दो दो खिड़कियाँ लगा रखी हैं, ज़्यादातर रूमों में दो दो खिड़कियाँ लगा रखी हैं जिससे अच्छी रोशनी यहाँ अंदर आ जाए। और इस बार ज़्यादातर कुछ ऐसे पत्तियाँ यहाँ नीचे दिखाई दे रही हैं, छोटी छोटी, जिनकी कटिंग वगैरह हो रखी है, क्योंकि ये जालियाँ बनाई ना तो इनके टुकड़े टुकड़े सारी जगह फैले हुए हैं। यानी कि अभी इस घर में बहुत सारा काम बाकी है, धीरे धीरे करके काम हो रहा है। काम धीरे करके हो लेकिन काम अच्छा होना चाहिए। और सीढ़ियों पे चढ़ते चढ़ते थकान हो जा रही है, बाद में इतनी सफाई मैं सोच रही हूँ कैसे करेंगे। ये भगवान, घर तो बना दिया लेकिन मुझे हो रही है सफाई की टेंशन। अब मैं आ गई हूँ दूसरी मंजिल में और यहाँ देखिए पीओपी फॉल सीलिंग का काम थोड़ा बहुत हो रखा है। जब पूरी तरह से हो जाएगा तब काफ़ी सुंदर ये दिखने वाला है। इधर साइड ये लिफ्ट का स्पेस है, लिफ्ट सबसे देर में लगेगी। और अब मैं आपको इधर साइड के रूम में लेके जाती हूँ। इधर साइड भी दो विंडो है और बालकनी में जाने के लिए ये दरवाज़ा है। और जो इस रूम में रहेगा ना उनको बहुत सुंदर नज़ारे देखने को मिलेंगे। ऊंची ऊंची बर्फ़ से ढकी हुई पहाड़ियाँ, साथ में पूरा गांव का नज़ारा और नीचे स्टेशन का नज़ारा और साथ में हरे भरे खेतों का नज़ारा। आप सभी लोगों के आशीर्वाद से इस नए घर का कार्य लगातार प्रगति पर है और अगर आप सभी लोगों का आशीर्वाद और भगवान जी की कृपा यूं ही बनी रहेगी तो इस नए घर का काम जल्द ही पूरा हो जाएगा, हमारा नया घर बनके भी तैयार हो जाएगा। तो चलिए जी, अब चलते हैं अपने घर के सबसे ऊपर वाली मंजिल में। और यहाँ तो काफ़ी खुला खुला स्पेस देखने को मिलता है क्योंकि यहाँ पे बड़ा सा टिन सेट बनना है और टिन इसलिए लगाया है जिससे पूरे घर की सेफ्टी बनी रहे, पाले से ये घर बचा रहे। इधर साइड शीशे वगैरह लगने हैं, यानी कि यहाँ ऊपर भी बहुत सारा काम अभी पेंडिंग है। और यहाँ ऊपर मुमटी का कार्य भी लगातार प्रगति पर है। कुछ दिनों के बाद इसमें छत पड़ जाएगी। यहाँ से ऊपर जाने के लिए सीढ़ियाँ वगैरह भी बन रखी हैं। और आजकल यहाँ पर काम बालेश्वर देखता है। बालेश्वर बेटा आ रखे थे मिस्त्री लोग, आज हाफ डे किया उन्होंने।
आ रखे थे।
और आजकल यहाँ ऊपर टिन लगाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है क्योंकि चैत बैसाख के टाइम पर पहाड़ों में काफ़ी ज़्यादा आंधी तूफान होता है। अभी तो ये एंगल वगैरह सिर्फ जाली टाइप के लग रहे हैं, जब इसमें अच्छी तरह से टिन लग जाएगी ना तब ये काफ़ी खूबसूरत दिखने वाला है। और जब चारों तरफ से शीशे भी लग जाएंगे तब इसने और भी ज़्यादा खूबसूरत लगना है। यहाँ पे काफ़ी खुला खुला स्पेस है बैठने के लिए और यहाँ से देखिए चारों तरफ के नज़ारे ना बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत दिखाई देते हैं। ऊपर गांव और इंटर कॉलेज यहीं सामने पर है और यहाँ से देखिए सामने पर जठो जी का घर भी दिखाई देता है। ये वाला घर जठो जी का है, ये सामने पर। तो अभी तो बहुत काम है हमारे घर पर,
बिल्कुल लगभग एक साल लगेगा अभी तो।
एक साल और लग जाएगा ना, आराम आराम से ही काम हो रहा तो।
आराम से। बिल्कुल तरीके से काम हो रहा ना।
हाँ अब देखते हैं, जब तक बनानी तब तक क्या बोल सकते हैं ना।
बिल्कुल बिल्कुल।
मकान का ढांचा बनाने में उतना टाइम नहीं लगता है जितना टाइम लगता है नींव बनाने में और साथ ही मकान के अंदर का कार्य करने में, चाहे वो लाइट फिटिंग हो, पानी फिटिंग हो और चाहे अंदर का डेकोरेशन हो, उसमें तो सालों साल निकल जाते हैं। तो अब देखते हैं कब तक हमारा ये नया घर बनके तैयार होता है। हम तो हमेशा भगवान से प्रार्थना करते हैं कि जल्दी जल्दी घर बन जाए, लेकिन हर काम अपने अपने समय पर होता है। और सबसे ऊपर हमने जो टिन लगानी है वो कुछ इस तरह के कलर की हैं। ग्रे कलर हमने चूज़ किया है और ये कलर मैंने पसंद किया है। आपको अच्छा लगा ये कलर?
बिल्कुल बहुत हाँ हाँ बिल्कुल।
अच्छा है ना? सिंपल सोवर है, ऐसे लाल पीले अच्छे नहीं लगते, चटक होता है वो।
हाँ वो ज़्यादा अच्छे हाँ।
<laughs> हाँ तो चलिए जी अब बढ़ते हैं घर की ओर आगे। और नए वाले घर पे जाके काफ़ी अच्छा लगा, काफ़ी अच्छा काम भी हो रखा है और कहीं कहीं पर सुधार करने की ज़रूरत भी है, काफ़ी सारा काम ऐसा भी है।
बिल्कुल बहुत सारा।
तो धीरे धीरे सब काम हो जाएगा। तो अब चलते हैं घर की ओर वापस। यहाँ रास्ते में देखिए किसी ने घरिया यानी कि सरसों की भारी रखी हुई है और आजकल गांव की सारी महिलाएं खेतों से कुछ इस तरह से घरिया निकाल रही हैं। और इस पे ये कपड़ा बोलना क्यों बांधा जाता है, जो भी सरसों पकी पकी होगी वो इसी कपड़े में झड़ेगी, इधर उधर नहीं गिरेगी। तो कुछ इस तरह से रस्सी पे भारी लगाई जाती है। घर जाने से पहले अपने गांव के धारे में चलते हैं और इसको बोलते हैं नलसुन का धारा। ये प्राकृतिक जल स्रोत है और यहाँ पे निरंतर पानी बहता रहता है। प्राकृतिक जल स्रोत का पानी गर्मियों के टाइम पे बिल्कुल ठंडा सा होता है और ठंडियों के टाइम पर बिल्कुल गुनगुना सा होता है। गांव के सभी लोग धारे पर ही कपड़े धोने के लिए, बर्तन धोने के लिए आते हैं और काफ़ी कम लोगों ने गांव में अपने किचन में सिंक बनाया होता है। तो आज की इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए उसको लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मैं Priyanka Yogi Tiwari मिलती हूँ आपको अपनी अगली नई वीडियो में। तब तक के लिए जय देवभूमि उत्तराखंड।